राइबिरेली के मेरे प्यारे बहेनों भायों, नमस्ते, आशा है कि आप सभी लोग स्वास्त होंगे, अने वाली तेज तारिक को आपकी पांचों विधान सबाव में वोट दाले जाएंगे, यह चुनाव आपके लिए बहुत ही महतुपूर्ण चुनाव है, क्यूंकि आपने पांच साल ऐसे सरकार देखी, जिसने आपके बीच अलगाव पैदा करने के अलावा कुछ काम नहीं किया। मेरे किसान भाई बहन इतनी महेन से देश के लिए अन उगाते हैं, इन पांच सालों में आपको ना तो फस्तों का दाम मिला, ना खाद मिली और ना ही सिचाई की सुईदाएं। आपके उपर कर्ज कबोज है और आवारा पशू आपकी फस्तों बर्बाद कर देते हैं। ठीक यहीं हाल नोजवानों का है। नोजवान अपने आने वाले कल के लिए महनत से पढ़ाय करते हैं। नौकरी की तयारी करते हैं। लेकिन भाजपा सरकार ने आपको घार बिता दिया। सरकारी नौकरियों के बारा लाग पद खाली पड़े हैं। लेकिन आपको नौकरिया नहीं दी गई है। पित्रॉल, डीजल, रसोई गैस, सरसो तेल के दाम इतने बढ़ गए हैं। कि आम लोगों के घर चलाना मुश्किल हो गया है। मेरी बहने पाए पाए जोड़कर अपना घर परिवार चलाती हैं। लेकिन महंगाई ने उनका जीवन दुबर कर दिया। भेनों, भायों आपने हाल में ही कोरोना का कथिन समय देखा है। एक तरफ आपको ऑक्सीजन, दवाईयां और अस्पताल में बेद नहीं मिले। अपने प्रियजनों को खोया है, जिनके लिए वहीं एक मात्र सहारा थे। दूसरी तरफ लोकडाउन में आपके काम दंदे बंढ हो गए। आप सबने मीलो पैदल साफर करने की पीरा खुड जेली है। मगर मोदी योगी सरकार ने एक गहर जिम्मधार सरकार का परिचय देते हुए आप सब की तकलीफों के बवजूद मोडे रखा और आखे बंद रखी। इतना ही नहीं लोकडाउन में आप लोगों की प्रती उनका व्यवहर ठीक वहीं था। सरकार ने आपको कोई राहत नहीं दी। आपने देखा होगा कि सरकार ने आपका बोज हलका करने की बज़े आपकी महनच से बनाए गई सरकारी कामपनियों को कोड़े के दाम अपने चहेतों को बेज दिया। लिहाजा बेरुजगारी काफी बढ़ गई है। हम आपके क्षेतर के लिए कहीं विकास योजनाएं लेकर आये थे। लेकिन मोदी जोगी सरकार ने उन सभी पर रूक लगा दी। राइबरेली के साथ सोतेला व्यवहार किया गया है। आपने कांगरिस की राजनीटी देखी है। कांगरिस की राजनीटी सेवा की और आपको अधिकार देने की है। हमने मनरेगा जैसे कानून बना कर आपको रोजगार का अधिकार दिया। जिसे आप अपने जीवन बहेतर बना सके। लेकिन अफसूस की बात है कि ऐसे संकत के समय नरेगा का बाज़त बढ़ाने के बज़ाए कम कर लिया गया कांग्रिस ने लोकडाउन के दोराम भी सेवा की राजनीटी की आप गहरों से दूर फसे थे आपको घार पोचाया जितनी भी आपकी मदद हो सकती थी हमने पूरा प्रयास किया सेवा और अदिखारों की राजनीटी के रास्ते पर चलते हुए है उतर प्रदेश में कांग्रिस पार्टी एक नए राजनीटी का विजन लेकर आए है इसमें युवाओ को रोजगार, महिलाओ को अधिकार, किसान बहनों भायों को सुविदाय देने का और आम जनों को महंगाय से निजात दिलाने की योजना है हमने महिलाओ के लिए शक्ती विधान, युवाओ के लिए भरती विधान और उतरप्रदेश के विकास के लिए उन्नत्ती विधान तयार किया है मुझे कुशी है कि प्रियांका ने इस बार 40% महिलाओ को दिये है उतरप्रदेश में पीछले पांच सालों में हमारे कर्यकरताओं ने बहुत महिनत की है जन्ता के हक की लराई लड़ते लड़ते हमारे अथारा हजार कर्यकरता जेल भेजे गए बहनों और भायों मैं अपने आपको आपके परिवार का एक अतूत हिस्सा मानती हूँ हम आपके जीवन को बहतर बनाने वाली राजनीती के प्रती समर्पित है हम आपको ऐसा भी धायक देना चाहते हैं जो दिन रात आपके लिए काम करें और आपको मजबूत बनाने वाली योजनाए बनाएं इन चुनाओं में कांग्रेस पार्टी के हातों को मजबूत कीजिए और अपने बविश्य को बैतर बनाने वाली राजनीती चुनिए राइबरेली के हमारे सभी उमिद्वारों को भरे मतों से जिताएए जय हिंद